हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम लेसन कंप्लीट करेंगे नोट्स के रूप में बच्चे और सीखना बुक का लेसन नमबर पॉर जिसका नाम है सूचना प्रसंस करन सिद्धान्द बच्चे किसी कारिय को बच्चे किसी कारिय को कैसे सीखते हैं सीखने में मस्तिक्स की प्रक्रियाओं की क्या बुमिका रहती है बच्चे कुछ बातों को क्यों सीख लेते हैं और कुछ को क्यों नहीं सीख पाते हैं मस्तिक्स में सूचना के आदार पर ज्ञान का निर्माण कैसे होता है जो दिमाग को सूचना है मिलती है उनके आदार पर ज्ञान का निर्माण किस परकार होता है इस पार्ट में हम देखेंगे वातावरन में उपस्तित विबिन परकार के उद्धिपक यानि उद्धिपक को हो यहाँ पर हम सिच्मूल्स कहते हैं सिच्मूल्स उद्धिपक से हमारी ग्यानेंद्रियों को प्रभावित करते हैं यानि किसी परकार के उद्धिपक होते हैं वो ग्यानेंद्रियों को प्रभावित करते हैं उद्धारन के लिए हम यहाँ पर देख लेते हैं कि प्रकास तरंगे आखों को प्रभावित करती है द्वनी तरंगे, कानो को, उस्मा तरंगे, त्वच्चा को प्रभावित करती है और वायू में उपस्तित गंद नाक को प्रभावित करती है सूचनाओं के आदार पर इन सब सूचनाओं के आदार पर ज्ञान का निर्मान होता है दूसरे सब्दों में इसकी परिवासा ये होगी कि ग्यान अर्जन की सुरुवात ग्यानेंद्रियों द्वारा उत्तेजना गरण करने से भी होती है यानि जब ग्यानेंद्रियां हमारी उत्तेजना ग्रहन करती है तब हमें ग्यान का अर्जन होता है या ग्यान का हमारे अंदर निर्मान होता है हमारा मस्तिक्स ग्यानेंद्रियों के माध्यम से सूचनाओं को ग्रहन करता है हमारा जो दिमाग है वो एक परकार से ग्यानेंद्रियों के माध्यम से सूचनाओं को इखटा करता है जिससे हमें किसी चीज का ग्यान होता है अब मस्तिक्स को तीन भागों में बाटा गया है हमारे दिमाग है उसको तीन भागों में बाटा गया है हमारे दिमाग को वो तीन भाग कौन-कौन से हैं पहला है प्रामस्तिक दूसरा है मद्यमस्तिक या जिसे अनुमस्तिक कहते हैं तीसरा है मेडूला ओबलोगेटा प्रामस्तिक, अनुमस्तिक और मेडूला ओबलोगेटा मस्तिक्स तीन भागों में बाटा गया है प्रमस्तिक प्रमस्तिक्स अनुमस्तिश्क, मेडूला, मस्तिश्क ठीक है अब प्रमस्तिक्स के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे देखिए इस मस्तिक्स का काम है समझना, याद करना, संबंद जोडना, वारतालाप करना, अनुमान लगाना, समस्या समधान करना और खोजना आदी प्रमस्टिक्स के कारिय है यानि किसी चीज को याद करना किसी चीज के साथ संबंद जोड़ना किसी चीज को समझना ये सब प्रमस्टिक्स के कारिय है अब अनुमस्टिक्स के कारिय देखते हैं अनुमस्तिक्स यह प्रमस्तिक्स के नीचे इस्तित होता है इसका प्रमुक कारिय सारेरिक संतुलन बनाए रखना है यानि सारेरिक संतुलन सरीर का बेलेंस इसका मेन काम है अनुमस्तिक्स का सारेरिक संतुलन तीसरा है मेडुला ओबलो गेटा या मेडूला ओबला गेटा सरीर की प्राण रक्सा संबंदी किरियां ये करता है क्या करता है मेडूला ओबला गेटा प्राण रक्सा संबंदी किरियां को संचालित एम नियंत्रित भी यही करता है जैसे कि हमारे अंदर सांस लेने की परकिरिया निरंतर चलती रहती है ये परकिरिया मेडूला उबलागेटा के द्वारा है रक्त का संचालन यानि रक्त परिसंचरन भी मेडूला उबलागेटा ही करता है अब यहाँ पर हम मस्तिक्स की कुछ आकरती देखते हैं तो यह जो भाग है जिसको मैं मारकर से हाइलाइट कर रहा हूँ यह है प्रमस्तिक्स यानि आपकी खोपड़ी में जो उपर तक बढ़ा हुआ है वो पूरा यह यह आपकी खोपड़ी और यह पूरा जो इसके अंदर आ गया यह है आपका प्रमस्तिक्स और जो अनुमस्तिक्स है वो यह वाला है यह अनुमस्तिक्स और जो मेडूला ओबलोगेटा जो आपको यह नली टाइप में दिख रही है यह वाली यह है मेडूला ओबलोगेटा अब ज्यान की बात करते हम ज्यान कितने परकार का होता है देगि सामानियत ज्यान को दो बागों में बाटा गया है पहला सामान्य ग्यान होता है दूसरा विसिस्ट परकार का ग्यान होता है जो सामान्य ग्यान है वो है खाना पीना ये सब सामान्य ग्यान है ठीक है और जो विसिस्ट ग्यान है विसिस्ट ग्यान यानि जो जैसे आप गणित का कोई सवाल हल कर रहे हो तो उसमें आपको मर रहा हैं जैसे लिखना बोलना ये सब सामान्य ज्यान के अंदर आ जाते हैं अब एक दूसरे तरीके से ग्यान को तीन बागों में बाटा गया है यानि यहाँ पर सामान्य तोर से ग्यान को सामान्य ग्यान और विशिष्ट ग्यान दो बागों में बाटा है लेकिन एक और प्रकार से ज्ञान को हम यहाँ पर तीन भागों में बाटा हुआ देखते हैं अब वो तीन भाग कौन से हैं देखिए पहला है गोसनात्मक दूसरा है प्रकिर्यात्मक और तीसरा है अनुबंदात्मक यानि conditional प्रकिर्यात्मक और गोसनात्मक यह declarative है और यह procedure है एक प्रकार से process होता है इसमें इसमें जो साब्दिक जानकारी हमें मिलती है गोसनात्मक में क्या से संबंदित यानि जैसे पूछ लिया question हो गया राजस्थान की राजदानी क्या है तो इस प्रकार के question है जो गोशनात्मक है यानि एक सब्द जिनको कह सकते हैं साब्दिक जानगारी जो देते हैं जैसे जैपूर के इदिया मेंने तो यह जो ज्यान है यह संबंदित करता है गोशनात्मक ज्यान को ज्यान का गोशनात्मक प्रकार अब है प्रकिर्यात्मक कैसे हाविजाज कैसे उड़ती है बारिस कैसे होती है यह सब पूरा एक प्रोसेस चलता है इसलिए यह प्रकिर्यात्मक ज्यान है अब है अनुबंदात्मक ज्यान कब जिस question के साथ या जिस चीज के साथ हम कब जोड़ देते हैं वो conditional या अनुबंदात्मक ज्यान हो जाता है तो यहाँ पर ज्यान को सामान्य ज्यान और विशिस्ट ज्यान दो प्रकार से और फिर एक ज्यान को दूसरे तरीके से तीन बागों में बाटा गया है जो है गोशनात्मक प्रकिर्यात्मक और अनुबंदात्मक अब बात करते हैं पार्ट के मैं बिन्दू की सुचना प्रसंस करन मॉडल की संकल्पना पहली इसमें समवेदी स्मर्ती दूसरी है अलपकालिक स्मर्ती ज्यान का इस्थाई बंडार दिर्ग कालिन इसमर्ती में होता है देख इस मॉडल की संकल्पना में सुचना प्रसंस करन मॉडल की संकल्पना में मैं पॉइंट है समवेदी स्मर्ती और अलपकालिक स्मर्ती और फिर तीसरी है दिर्ग कालिक स्मर्ती यानि ये तीन पॉइंट है पहला यह हो गया दूसरा यह हो गया और तीसरा यह पॉइंट है दिर्ग काली की स्मर्थी अल्प काली की स्मर्थी और समवेदी स्मर्थी सोचना प्रसंस करना मॉडल की यह तीन बिंदू मुख्या हैं अब यहां पर एक सब्द का यूज हुआ है पुना प्रतिस्थापन यानि पहले वाले स्वरूप में लाना यानि कोई चीज पहले किस स्वरूप में थी उसी स्वरूप में उसको लाना उसको कहते हैं पुना प्रतिस्थापन अब दो मनोवय ग्यानिक है, एक है एक एकिनिसन, दूसरा है सिफ्रीन ठीक है, इन दोनों के जो विचार है वो यहां पर दिये होग है हैं ना किता की मत्त सीखने सि necesita की बूमिका इन दोनों के अनुसार हैं यह अटकिंसन एिवं सिफरीन के अनुसार कर नुर्ण कि अ कि अंतरनियत इस्मर्ती जैसे की साइकिल चलाना लिखना और पढ़ना ये सब अंतरनेहित इस्मर्ती के अंदर आते हैं लेकिन जो इस्पस्ट-इस्मर्ती है बो जैसे किसी के चार बजे मुझे मिलने जाना है तो यह हमें सा आपको याद रखने पड़ेगी यारी इस्पस्ट रखना पड़ेगा आपके अंदर के इत्तितरी को मेरा exam है तो यह स्पस्टे श्मर्ति है और यह अंत्रनाहित श्मर्ति है अंत्रनीत यानि आपके अंतर पहले से यह चीज़े नहीत है जैसे कि cycle चलाना आप seat पे बैठते हो और आपके पाऊ automatic चलना स्टार्ट हो जाते हैं लिखना पढ़ना लिखना आप लिखने बैठे हो आपने जो चीज पढ़ी या जो चीज सुनी उसको आप लिख रहे हो लेकीन आपको पता भी नहींचल रहा है आपका हाथ किस परकार से आपके अक्सर को गुमारा तो यह सब एक इंसन एवं सिफरिन ने बताया है इसमर्थी की भूमिकाइन के अनुसार अब किस प्रकार हम याद करते हैं यानि याद करने के जो तरीके हैं वो तरीके यहाँ पर दिये गए हैं तो पहला तरीका है जोड़ जोड़ से बोल कर याद करना या गागा कर याद करना दूसरा तरीका है लिख लिख कर याद करना रिटन वर्क करके याद करना तीसरा है गाने सुनते हुए याद करना हलका हलका म्यूजिक चल रहा है पोजिटिव सॉंग और आप याद कर लो तीसरा तरीका है करके याद करना यानि किस पर कारी हुआ देखते हैं या किसी को मान लो computer पर कारी करता हुआ देखते हैं तो उससे भी हम सीखते हैं तो वो भी एक तरह से हमारा याद करना हुआ अब बार-बार अभ्यास करके याद करना बार-बार कोजिस करके याद करते हो अभ्यास करके याद करते हो तो वो भी एक करने का तरीका है छोटे-छोटे टुकडों में बाट कर याद करना और लगू रूप में याद करना अगला है स्थान के साथ जोड कर किसी स्थान के साथ relate करके भी याद करते हैं फिर मानसिक चित्रन द्वारा याद करना किसी चीज की हम अपने दिमाग में कल्पना करते हैं और उसको हम याद करते हैं अगला है रटना रटना भी याद करने का एक तरीका है फिर है समझ कर याद करना किसी चीज को समझ लेना फिर है सहाचरिय विदी द्वारा याद करना यानि किसी चीज को किसी के साथ रिलेट करके याद करना यानि जिस परकार आप ट्रिक का प्रियोक करते हो वो भी यहाँ पर कह सकते हैं जैसे इंद्रदनुस के साथ रंग जो होते हैं उन साथ रंग को आप याद करते हो तो उन सब्द के आगे के एक एक सब्द को आप जोड़कर एक नया सब्द बना देते हो जिसके अंदर साथ सब्द होते हैं पहले सब्द से एक रंग दूसरे से दूसरा रंग तो यह सहाचरी वीदी के अंदर आता है अब है संकेतन वीदी इसके अंदर आप कैसे तो जो आप ट्रिक यूज करते हो पड़ाई में वो संकेतन वीदी के अंदर आ जाते हैं अब है याद को प्रभावित करने वाले कारक अभी हमने देखा था याद करने के बिंदू थे यह सब अब है इसको प्रभावित क्या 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 कारक करते हैं मुखी रूप से याद करने को प्रभावित करने वाले दो कारक है और पहला कारक है व्यक्तिकत कारक दूसरा है बाहिकारक अब जो पहला कारक है उसके यहाँ पर दो भाग है पहला है मनोवेग्यानिक कारक और दूसरा है सारेरिक कारक देखे व्यक्तिकत कारक के अंदर दो भ दोद्दी जो सारेरिक कारक है उसके अंदर आता है आईउ ठकावट ये सब सारेरिक कारक के अंदर आते हैं जो मनुवेगेनी कारक है उनमें आप रूची अपिसमता दोनों को देखो के संवेख और मनोबाव प्रेर्णा यानि मोटिवेशन और बौदिक शमता ये सब मनोवेगयनी कारक है जो याद को प्रभावित करते हैं आपके याद करने की छमता को प्रभावित करते हैं सारेरिक कारक के अंदर आपकी परिपक्ता आपकी आयू और आपकी ठकावट आती है अब जो दूसरा पॉइंट है बाही कारक वो है सीखने सीखाने की विदिया यानि टीचिंग मेथड कह सकते हैं जिनको विशिवस्तु की प्रकरती आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ रहे हो कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हो ये सब भी आपके सीखने पर डिपेंड करता है और ये बहाई कारक के अंदर आते हैं वातावरण आपका वातावरण कैसा है आपका समय किस टाइमिंग के अनुसार आप पढ़ रहे हो आप ज्यादा ठके हुए तो नहीं हो आपका टाइमिंग कैसा उस पर समय भी याद को प्रभावित करता है आपके याद करने की पावर को अब है हम बूलते कैसे हैं बूलना एक ऐसी प्रकिलिया है जिसके दुआरा हम पूर्व में कोई भी बात सीखी हो जो वर्तवान चेतना में लाने से में असफल हो जाते हैं यानि पुना इस्मरन एंवाम पुना पहिचान नहीं कर पाते हैं किसी चीज को हम वापस रिकॉल नहीं कर पाते हैं तो यह एक तरह से बूलना है अब इस्मरन और विस्मरन दोनों ही उप्योगि एंवाम महत्पून प्रकिलिया हैं अब महत्पूर्ण कैसे हुई देखिए इस्मरण तो मान लिया हमने महत्पूर्ण है याद करने के लिए लेकिन विस्मरण यानि किसी चीज को बोलना कैसे उप्योगी है तो ये इस परकार उप्योगी है कि गलत उच्चारण असुद लेखन आदी को दूर करने में बोलना ही सहायक होता है आपने किसी सब्द को गलत याद कर लिया गलत मातरा लगा दी तो उसको आपके लिए बूलना भी जरूरी है और सई तरीकों को याद करना भी जरूरी है तो जितना याद करना जरूरी है उतना भी बूल जाना भी जरूरी है हमारे लिए गलत आदतों को पूरने में भी उस आदत को आप जब तक विस्मरन नहीं करोगे यानि भूलोगे नहीं तब तक वह छुटेगी नहीं तो यहां पर यह चौता पार्ट जो था जो नोट्स के रूप में मैंने आपको प्रोवाइट किया है अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक दे दीजिए और थेंक्यू ऐसा ही वीडियो देखते रही है हमारे चैनल पर